टाइगर श्रॉफ और रितिकुर उशन स्टारर फिल्म वार जो है दो अक्टोबर को रिलीज होने के लिए दयार है वहीं सितंबर के स्टार्टिंग से इसके प्रमोशन का काम पूरी तरीके से चालू हो जाएगा आपको बता दे कि इसका ट्रेलर जो है इसी महीने के आयन के आसपास या फिर आपको नेक्स्ट मंत की फर्स्ट वीक में देखने को मिल जाएगा दोस्तों इसके ट्रेलर को लीकर फैंस के बीच में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है लेकिन हम बात करने वाले हैं इस फिल्म के बारे में बात कर रहे हैं टाइगर शॉफ के अपोजिट एक्ट्रेस के बारे में जहां वाने का पूर टीजर से पता चलता है कि वो रित्ती क्रोशन के अपोजिट नजर आएंगी वहीं Tiger Shroff के opposite कौन सी actress होगे इस बात कभी तक खुलासा नहीं हुआ है जी हां दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि कौन सी actress नजर आएंगी Tiger के साथ दोस्तों आपको बता दें कि Tiger इस फिल्म के अंदर जो है एक कॉप का रोल निभाते हुए नजर आ सकते हैं जो की रितिक रोशन का पीछा कर रहे हैं और इस फिल्म को इस तरीके से बनाया गया है कि इन दोनों के बीच में misunderstanding हो गई है जिस वज़े से एक दूसरे को chase करती नजर आ रहे हैं दोनों फिल्म के अंदर anti hero का किरदार कोई भी नहीं निभाने वाला दोनों फिल्म में hero के किरदार में होंगे और villain के किरदार में आपको कोई और ही नजर आएगा वहीं बात करें इसकी love story की तो love story love triangle हो सकती है जहां वानी का पूर रितिक रोशन और साथ ही साथ टाइगर श्रॉफ के साथ भी नजर आ सकती है क्योंकि इस फिल्म के अंदर टाइगर श्रॉफ के opposite अब कोई भी actress नहीं दिखाई गई इससे साफ पता चलता है कि ये फिल्म इन तीनों के उपर based होने वाली है आप देखना दिलचस्ट रहेगा कि ये एक love triangle होता है या फिर एक mystery दोस्तों आप कितना excited है वार के लिए और इसके trailer के लिए हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं सब्सक्राइब करें देखो देखो जुड़े रहे हमारे साथ क्योंकि ही मिलती है आपको बॉलिवूड से चुड़ी हर कबर सबसे पहले